Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello everyone, मैं मोहित Mahendras आपका Reasoning मेंटर लेकर के आया हूं All India Speed Test का डिस्कशन। चलिए आज स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपको दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे कोडिंग दी गई है, सराउंड की कोडिंग दी गई है, क्या दी गई है, कैसे दी गई है। आप देख रहे हैं <clears throat> surround S U double R O U N D, इसकी कोडिंग करी गई है आर आर यू एस, फिर है डी एन यू ओ। तो देखिए ये दोनों जो आर हैं वो यहाँ पर हैं, यू और एस यहाँ पर है। ऐसे इसको अगर डिवाइड कर ले तो डी यहाँ पर है और एन यहाँ पर है, फिर यू यहाँ पर है, ओ यहाँ पर है। तो एज it is इसी लॉजिक को लेकर के हमें मिटिगेट को सॉल्व करना है। मिटिगेट जो हमें दिया गया है M I T I G I A T E, mitigate. तो पहले इन चार को सॉल्व कर लेते हैं। ये चार दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। यहाँ पे आपका आई आ जाएगा, फिर आपका ये टी आ जाएगा, फिर ये आई ले लीजिए आप, उसके बाद ये एम ले लीजिए, I T I am, ठीक है। और इसके बाद ये लास्ट वाला ई आ जाएगा आपका यहाँ पे, ई के बाद <clears throat> फिर आप टी ले लेंगे, टी के बाद ए आ जाएगा, सबसे लास्ट का आपका जी आ जाएगा। इस तरीके से <clears throat> जो लॉजिक हमें दी गई थी उसी लॉजिक को फॉलो करते हुए हमने डी वाले विकल्प को सही कर दिया, ठीक। चलिए अगला question. In a certain code language nostalgia is 81, how will friction be coded. अब देखिए <clears throat> हमें जो लग रहा है इसमें नंबर ऑफ लेटर पे बात हुई है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, टोटल 9 लेटर है, 9 लेटर है। तो <clears throat> यहाँ पे सीधे 9 इंटू नाइन कर दिया जाए तो हमें मिल जाएगा 81, ठीक। फ्रिक्शन में कितने हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8, टोटल 8 लेटर है। तो फ्रिक्शन में टोटल 8 लेटर हैं, तो एज it is हम 8 इंटू एट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा 64। 64 का मतलब जो है डी वाला विकल्प हमारा यहाँ पे राइट हो जाएगा, डी वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next question, select the cube that can be form by folding the given sheet along the lines. ठीक है, ये ओपन डाइस है, इसे क्लोज करना है। आपको पता है अल्टरनेट चीज़ें अपोजिट होती हैं। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे ए का अपोजिट डब्लू है, अल्टरनेट है, ये इसका अपोजिट होगा और अपोजिट चीज़ एक साथ होनी चाहिए। यहाँ पे पी का जे देखेंगे, ये अल्टरनेट है, अपोजिट होगा।
ऐसे ई और टी को लेकर अपोजिट है, तो यहाँ पर जो अपोजिट चीजें हैं वो एक साथ नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए ई के साथ पी और जे है, तो पी और जे आपस में क्या है, अपोजिट है, तो ये आपका नहीं बन पाएगा ए वाला। ऐसे यहाँ पर ई ए डब्ल्यू है, ए और डब्ल्यू आपस में अपोजिट हो तो बी वाला भी नहीं बन सकता आपका। डब्ल्यू पी जे, फिर यहाँ पे पी और जे अपोजिट है तो सी वाला भी नहीं बन सकता आपका। T W E, T W E, यहाँ पे टी और ई अपोजिट है, डी वाला भी नहीं बन पाएगा, कोई भी नहीं बन सकता है। तो यहाँ पे सही आंसर आएगा no figure can be form, कोई आकृति नहीं बनाई जा सकती है। डी वाला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> सिलॉक्स का, all dustbins are plastic item. तो सारा जो डस्टबिन है वो प्लास्टिक आइटम है, प्लास्टिक आइटम। <clears throat> सारा जो डस्टबिन है, सारा जो डस्टबिन है, डस्टबिन क्या है, प्लास्टिक आइटम है, ठीक। उसके बाद कहता है no plastic item is stone, कोई भी प्लास्टिक आइटम स्टोन नहीं है, तो नो का रिलेशन आप बना देंगे, no plastic item is stone, ठीक है। <clears throat> Conclusion, no dustbin is wood. अच्छा, एक यहाँ पे ये भी था ऑल वुड्स आर स्टोन, सारा वुड्स जो है वो स्टोन है, तो वुड्स इसके अंदर आ जाएगा, सारा जो वुड्स है वो क्या है, स्टोन है, ठीक है। तो नो डस्टबिन is would, पहला कंक्लूजन आपको दिया हुआ ये बिल्कुल सही है, क्योंकि जब सारा प्लास्टिक आइटम स्टोन नहीं है और स्टोन किसके अंदर, वुड के अंदर है, डस्टबिन भी प्लास्टिक आइटम के अंदर है, तो ये conclusion no dustbin is wood ये आपका सही हो जाएगा, पहला वाला कंक्लूजन। दूसरा है no plastic item is wood, no plastic item is wood, ये भी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, no plastic item is wood ये भी आपका करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से दोनों ही फॉलो करेंगे, first and second follow, option C वाला लगाएंगे आप, निष्कर्ष फर्स्ट और सेकंड दोनों ही आपके अनुसरण करते हैं आप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है the Venn diagram square stand for doctor. Square जो है वो डॉक्टर को शो करता है, square stand doctor, circle stand blood donator, circle जो है वो ब्लड डोनेटर है।
ब्लड डोनेटर है। उसके बाद pentagon stand for women, pentagon जो है वो क्या है, वुमेन है, राइट। आपसे पूछा गया है the given number represent the number of person in that particular category. क्या है नीचे question, how many women doctors are blood donator, कितने वुमेन डॉक्टर हैं जो आपके ब्लड डोनेटर हैं, ठीक है। तो देखिए ये हमारे हैं डॉक्टर, ये डॉक्टर हैं, ये है वुमेन और ये ब्लड डोनेटर। तो बीच में आपका ये दिखाई पड़ा फिफ्टी नंबर, फिफ्टी नंबर तीनों को आप देख रहे हैं, मतलब ब्लड डोनेटर भी है, डॉक्टर भी है और वुमेन भी है, तो इसलिए हम लोग सही वाला विकल्प लगाएंगे फिफ्टी वाला, सी वाला विकल्प हमारा यहाँ पे राइट हो जाएगा, C is the right answer. Next question, ठीक है, select the letter cluster from among the given option that can replace the question mark in the following series. आइए देखते हैं, एन और एम, ये चौदह है, ये तेरह है, यहाँ पे माइनस वन दिख रहा है हमको, तेरह है और ये बारह है, यहाँ पर भी माइनस वन दिख रहा है, ये बारह है, ये ग्यारह है, यहाँ पर भी माइनस वन दिख रहा है। तो यहाँ पर सिंपली ग्यारह के बाद हम लाएंगे माइनस वन, आपको दस मिलेगा, दस का मतलब जे आ जाएगा। ऐसे ये आपका जेड है, छब्बीस है, और यहाँ पर ये आपके सामने अट्ठाईस है, क्योंकि छब्बीस के बाद ए सत्ताईस होता है और बी अट्ठाईस होता है, तो इसको हम कहेंगे प्लस टू चल रहा है हमारा, ये प्लस टू चल रहा है। इसके बाद ये दो है, ये दो चार है, ये भी प्लस टू चल रहा है, ये चार है, ये दो छः है, ये प्लस टू चल रहा है। फिर आप देखेंगे छः दो आठ, आठ का मतलब यहाँ पे एच आ जाएगा, आठ का मतलब यहाँ पे एच आ जाएगा। उसके बाद के ग्यारह है, <clears throat> ग्यारह और ये आठ है, माइनस तीन हम कह सकते हैं यहाँ पे आठ से, और आठ से पाँच यहाँ पर भी माइनस तीन है, पाँच से दो ये भी माइनस तीन है, इसका मतलब यहाँ पर भी हमको माइनस तीन ही मिलेगा। अब माइनस तीन मिलने का मतलब जो है आप जो है <clears throat> पच्चीस तीन अट्ठाईस, ठीक है, वाई आपके सामने आएगा, जे एच वाई, ठीक है, आपके सामने क्या आएगा, वाई आ जाएगा, जे एच वाई। इसका सही विकल्प हमारा है सी वाला, C is the right answer. Minus one किया गया है, प्लस टू किया गया और माइनस थ्री किया गया, ये आपका राइट है। Next question.
Select the question in which the number are related in the same way as the number of the following set. 18, 26 और 144 का जो संबंध दिया गया वही आपको बताना है। तो देखिए <clears throat> 18 26 में अगर हम 26 से 18 का माइनस कर दे तो 8 आ जाएगा। 26 माइनस अट्ठारह कर दे तो 8 आ जाएगा, ठीक है। और 18 में 8 से मल्टीप्लाई कर दिया जाए, 18 गुणे 8 कर दिया जाए तो आपको क्या मिल जाएगा, 144, ठीक है। तो ऐसा ही रिलेशन हमको यहाँ पर देखना है, किसके बीच में होगा, 22 18 246, 18 और 22 का डिफरेंस अगर हम लेंगे तो हमारे सामने 4 आएगा। 4 में 22 से मल्टीप्लाई करने में बात नहीं बनेगी। 12 और 9 21, ये बी वाला विकल्प आपका सही जाएगा। बी वाले विकल्प पे ध्यान दें आप, जैसे आपको दिया है तो 12 और 21 का डिफरेंस कितना आएगा, 9 आएगा। 12 और 21 का डिफरेंस 9 आएगा। 12 में 9 से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो 12 नवैया 108 हो जाएगा। तो इसलिए बी वाला विकल्प आपका करेक्ट है। जो आपका इस क्वेश्चन में दिया गया था रिलेशन, वही जो रिलेशन है वो आपका किस में है, बी वाले में है। बी वाला राइट आंसर है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये बोर्ड मास का क्वेश्चन है, ठीक। इसके लिए आपको विकल्प से ही देखना पड़ेगा, विकल्प पे आपको ट्राई करना पड़ेगा। हालांकि हम आपको यहाँ पे बता देंगे राइट आंसर क्या है, ठीक है, लेकिन <clears throat> जब आप सॉल्व करेंगे तो विकल्प से ही बात बनेगी। तो पहले तो ये हम क्वेश्चन लिख दें आपके सामने, 78 divisible 48 into 8 into 8, ठीक है, इंटू 8, और उसके बाद ब्रैकेट लेंगे आप 26 मल्टीप्लाई 7 माइनस 39 ब्रैकेट में 45 करेंगे आप, 45 के बाद प्लस 15 बराबर 210, ठीक है। चलिए अब इसको हम आपको सॉल्व करके देखते हैं कि क्या चीज़ चेंज किया जाए जिससे कि हमारा सही आंसर मिल जाए। तो <clears throat> सही आंसर चेंज करने के लिए यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए डिविजिबल ये जैसे कि 78 और 45 है, 78 और 45 को इंटरचेंज करने पे कटेगा नहीं, ठीक है। ये 45 और 48 है, ये भी कटेगा नहीं। 48 और 39 है, अगर यहाँ पे 39 करेंगे तो कट जाएगा, तो इसलिए ये नंबर आप रख सकते हैं सी वाला। तो 78 और डिविजिबल यहाँ पे कर दिया जाए 39, समझ रहे हैं आप, क्योंकि ये डिविजिबल है, इंटू एट ट्वेंटी सिक्स इंटू सेवन तो आप करेंगे ही। अब जहाँ पे थर्टी नाइन है वहाँ पे क्या करेंगे, फोर्टी एट करेंगे, क्योंकि ये डिविजिबल इसलिए हमने ये आंसर लिया है, है ना। ऐसे आप भी चेक करोगे ये फोर्टी एट हो जाएगा। फिर यहाँ पे फोर्टी फाइव प्लस फिफ्टीन, फिर हम जाएंगे तो ये आपका हो जाएगा टू वन जीरो, ठीक है। अच्छा, अब इसको डिवाइड करेंगे, उनतालीस दूना अठहत्तर, ये आपका दो आ जाएगा, इंटू एट, छब्बीस और सात, छब्बीस और सात, तो छब्बीस और सात इंटू अभी आप रखते रहते हैं, माइनस का फोर्टी एट कर लेंगे, पैंतालीस पंद्रह का क्या करेंगे, साठ कर लेंगे, पैंतालीस पंद्रह का साठ कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपका आ जाएगा आठ दूना सोलह, आठ दूना सोलह, यहाँ पे साइन किसका था, ये प्लस का साइन था, मैं मल्टीप्लाई लगा के चल रहा हूँ, यहाँ पे साइन जो है प्लस का चल रहा था, इनके बीच में मैंने साइन नहीं लगाया है, ये मल्टीप्लाई यहाँ पे प्लस का साइन है, ये प्लस का साइन है, ये मल्टीप्लाई, ये प्लस का साइन है, तो आठ दूनी सोलह और प्लस छब्बीस का सात से मल्टीप्लाई कर दिया जाए, सात छंग बयालीस का दो आएगा, चार सात दूनी चौदह, चार अट्ठारह, एक सौ बयासी आ जाएगा। सोलह प्लस एक सौ बयासी माइनस फोर्टी एट, इसके बीच में भी कुछ सिंबल रहा होगा, थर्टी नाइन प्लस चल रहा, मैंने ये सिंबल भूल गया हूँ, यहाँ पे प्लस कर दो, यहाँ पे प्लस कर दो, तो अड़तालीस प्लस साठ हो जाएगा, ठीक, अड़तालीस प्लस साठ हो जाएगा। अब सोलह और एक सौ बयासी <clears throat> दोनों को आप लिखेंगे तो छः दो आठ, इसका हो जाएगा छः दो आठ, छः दो आठ आपको मिलेगा, आठ के बाद फिर पाँच, ठीक है, पाँच हो जाएगा आपका, फिर दो हो जाएगा, ठीक है, दो सौ अट्ठावन और ये बराबर आपका हो जाएगा दो सौ अट्ठावन और उधर से माइनस ले लो अड़तालीस, अड़तालीस बराबर दो सौ दस आ जाएगा। और यहाँ पे भी देखो दो सौ दस दिया हुआ था, दो सौ दस यहाँ पर भी दिया हुआ था ना। तो इस तरीके से जो है सी वाला विकल्प आपका यहाँ पे करेक्ट है, सी वाला विकल्प आपका यहाँ पे करेक्ट है, C is the right answer है। अच्छा ये देखिए, अब विकल्प से हमने जाना कैसे, क्योंकि ये ये नंबर यहाँ से डिविजिबल हो रहा था उनतालीस अठहत्तर, इसलिए हमने इसी को चूज किया और ये हमें सही आंसर मिल गया। ऐसे आपको भी करना है तो आप सही आंसर पा सकते हो। चलो <clears throat> क्वेश्चन नंबर नाइन, तिरासी का तीन से क्या रिलेशन है, फिर आपका पाँच है, दो सौ अट्ठावन से चार का रिलेशन दिखाना है। तो देखिए तिरासी का क्या रिलेशन है, तिरासी का अगर हम तीन का स्क्वायर कर लें, स्क्वायर का मतलब तीन त्रिक्का दो सत्ताईस है, तीन की पावर चार करें तो तीन की पावर चार कर लिया जाए तो हमें मिल जाएगा इक्यासी, और प्लस दो कर दे तो हमें मिल जाएगा तिरासी, है ना। अच्छा, इधर चार का दिया है, चार की पावर अगर हम चार कर दें तो हमें मिलेगा दो सौ छप्पन, और दो सौ छप्पन में अगर दो जोड़ दें तो हमें मिलेगा क्या, दो सौ अट्ठावन, ठीक है, दो सौ अट्ठावन। तो ऐसे जो है <clears throat> यहाँ पर पाँच है, पाँच की पावर पाँच कर लिया जाए, पाँच की पावर चार कर दिया जाए तो आपको मिल जाएगा छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस और प्लस दो कर देंगे तो मिल जाएगा छः सौ सत्ताईस। समझ गए आप, है ना। थ्री की पावर फोर कर दिया है, इक्यासी में दो जोड़ दे तिरासी आ गया, चार की पावर चार किया, दो छप्पन में दो जोड़ दो सौ अट्ठावन आ गया, पाँच की पावर फोर कर दिया, छः सौ पच्चीस में दो जोड़ दिया, छः सौ सत्ताईस आ गया। तो सही विकल्प हमारा यहाँ पे बी वाला है, B is the right answer है, बी वाला करेक्ट आंसर है। आपको क्लियर हुआ, समझ में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखिए ये भी क्वेश्चन जो है आपको सॉल्व करना पड़ेगा, इसका दूसरा तरीका नहीं है। यहाँ पे <clears throat> दिया हुआ है सबका मतलब, तो आपसे पूछा है C is the mother of F, C is the mother of F. अब एक तरीका हम आपको बताएं ऑप्शन से जल्दी करने का। देखिए जैसे चार विकल्प दिए हुए हैं, तो अगर इसमें वही इक्वेशन हमारे काम की होगी जिसमें सबसे पहले सी का जेंडर कंफर्म करना है, सी का जेंडर फीमेल कहाँ पे होगा, उन्हीं इक्वेशन को आप लेके चले, है ना। तो <clears throat> जैसे देखिए पहले वाले में यहाँ पे सी हैश एम है, हैश का मतलब क्या दे रहा है, A is the sister of B, चलो भाई इसको देखा जाएगा। यहाँ एट द रेट है, at the sorry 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 at the rate, at the rate का मतलब है ए मदर ऑफ बी, ये भी हमारे काम का है। अच्छा एम हैश सी है, तो ये तो लास्ट में, लास्ट का जेंडर तो क्लियर होने के चांसेस बहुत कम है। और C at the rate H ये भी आपका है, तो फिर इस, इसमें ये तीनों में ही जेंडर क्लियर हुआ है, तीनों में जेंडर क्लियर हुआ तो फिर आपको चेक करना पड़ेगा। तो चलिए आप पहले हम H at the rate C देख लेते हैं। H at the rate C, इसका मतलब हुआ A is the mother of B, तो एच मदर हो जाएगी किसकी, सी की। बल्कि यहाँ पे हमको सी मदर करना है। हैश का मतलब क्या है, ए सिस्टर है, तो सी सिस्टर किसकी हो जाएगी, एम की। और फिर हैश लगा हुआ है तो एम सिस्टर किसकी हो जाएगी, एफ की। तो ये जो पहले वाले से तो आंसर नहीं बन पा रहा है, ए वाला विकल्प तो हमारा नहीं काम दिया। अब हम बी वाले विकल्प को ट्राई मारते हैं, C at the rate H, at the rate H का मतलब आप जान रहे हैं ए मदर है बी की, तो यहाँ पे सी मदर किसकी हो जाएगी, एच की।
सी मदर हो जाएगी एच की। हैश का मतलब आप देख रहे हैं सिस्टर बना हुआ, एच सिस्टर है किसकी, एम की, एच सिस्टर है एम की। At the rate, at the rate का मतलब फिर वही बात है, एम मदर है एफ की, तो एम मदर है किसकी, एफ की। हमसे पूछा गया सी एफ की माता है, तो यहाँ पे सी एफ की माता तो नहीं है, तो इस तरीके से बी वाला विकल्प भी हमारा क्या हो रहा है, कैंसिल हो रहा है। सी को हम नहीं चेक करेंगे, क्यों, क्योंकि सी का जेंडर सी लास्ट में है तो सी का जेंडर तो क्लियर नहीं हो पाएगा। अब हम चेक करेंगे डी वाला, और डेफिनेटली डी वाला ही आंसर बनेगा और बन नहीं रहा कोई आपका। C at the rate H, ये हमारा बी वाला विकल्प था जो नहीं बना। C at the rate H का मतलब है सी मदर है किसकी, एच की, सी मदर है एच की। एच हैश एम, हैश का मतलब सिस्टर है, एच सिस्टर किसकी है, एम की है। फिर एम हैश एफ, हैश का मतलब फिर सिस्टर है, तो एम सिस्टर किसकी हो जाएगी, एफ की हो जाएगी। अब ये तीनों आपस में सिबलिंग हैं और सी क्या हो गई, मदर हो गई। यही पूछा गया था हमसे, सी मदर ऑफ एफ, तो डी वाले विकल्प में ये बात हमारी सही हो गई, ये वाली बात हमारी डी वाले विकल्प में सही होगी। डी आपका करेक्ट आंसर है, क्लियर है, D is the right answer. 11 number, ठीक है। अब देखिए ये आपके सामने एक पेपर है, ये पेपर है, ठीक, इसको फोल्ड किया गया, डॉटेड एरिया जो बता रहा हूँ फोल्ड किया गया है। फोल्ड करने के बाद फिर पेपर फोल्ड हुआ है, देख रहे हैं आप। अब पेपर इस समय ऐसे फोल्ड होकर के आया हुआ है, इस कंडीशन में पेपर फोल्ड होकर आया हुआ है। अब जब ओपन किया जाएगा तो सबसे पहले पेपर जब ओपन होगा तो ऊपर की ओर ऊपर जाएगा। अब देखिए ये जो ट्रायंगल बने हुए हैं, इन ट्रायंगल का ध्यान दीजिएगा कि ट्रायंगल का सीन कैसे बनेगा। जैसे ये मुंडी ट्रायंगल की नीचे की ओर है तो ये ऐसे नीचे की ओर आनी चाहिए, क्योंकि आमने सामने बनेगी नीचे की ओर, ये मुंडी ऊपर की ओर जानी चाहिए। तो सबसे पहले ये देखो यहाँ पर कैंसिल करो, ये ये वाला सही चल रहा है, ये वाला भी सही चल रहा और ये वाला भी सही चल रहा, ठीक है भाई। उसके बाद ये जो गोला बना हुआ, ये गोला यहाँ पर आएगा आएगा गोला यहाँ पर है, गोला यहाँ पर, सब जगह गोला है। अच्छा, एक ये स्क्वायर शेप है, कोने में स्क्वायर शेप भी आएगा, यहाँ पर एक स्क्वायर शेप है, कैंसिल कर दो, बी भी कैंसिल। अब बचा बी और सी, बी और सी दोनों में स्क्वायर शेप भी आपको दिखाई पड़ रहे, दोनों में गोला भी दिखाई पड़ रहे हैं। ट्रायंगल का हिसाब किताब देखना है, तो ट्रायंगल की बात अगर करें तो <clears throat> ट्रायंगल में आपका ये जो दोनों सही बने हुए हैं, ये वाला गड़बड़ है, तो बी वाला गलत है, सी वाला आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, सी वाला आंसर आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। Next question, select the option that is embedded in the given figure, rotation is not allowed. ये आपको जो दिया गया है इसमें रोटेशन अलाउड नहीं है, इसमें कौन सा फिगर आके यहाँ पे सेट होगा, आइए देखते हैं इसमें से कौन सा विकल्प जो है हम यहाँ पे ले जा सकते हैं।
रोटेशन not allowed. मुझे तो ये वाली फिगर साफ साफ देखो यहीं पे दिखाई पड़ रही है, ऐसे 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 और ऐसे। देखो ये ए वाली विकल्प आपके सामने यहाँ पर आ चुका है, देख पा रहे हैं आप, ए वाला विकल्प ही यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा, कोई फिर बट इसमें है ही नहीं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, यहाँ पे <clears throat> एक चार आपको ग्रुप दिए हैं, किसी मैनर के थ्रू ये एक ग्रुप बना रहे, देखिए डिफरेंट क्या है। चलिए सबसे पहले हम लोग ए वाले पे आते हैं, टी एक्स सी जेड। अब आप देखिए टी का नंबर 20 है और ये है 24, तो यहाँ पे हमको प्लस फोर दिखाई पड़ रहा है। ठीक है, प्लस फोर दिखाई पड़ रहा है। अच्छा, ये 24 है और अगर इसकी बात करें तो ये 26 के बाद 29 है, तो हमको यहाँ पे प्लस पाँच दिखाई पड़ रहा है। ठीक है, ओके। और ये जो है अगर 29 है तो ये आपका 26 है, तो पीछे जा रहा है, यहाँ पे माइनस थ्री हमको दिख रहा है। बाकी लॉजिक देखते क्या चल रही है। चलो भाई, अब डी एच एस पी में देखते हैं, बी वाले विकल्प में क्या चल रहा है। डी एच एस पी, देखो डी चार है और ये आठ है, हमको यहाँ पर भी प्लस फोर दिखाई पड़ रहा है। अच्छा, ये आठ है, ये उन्नीस है, हमें लग रहा है कि सीधे इसी से बात करी है क्योंकि यहाँ पर नहीं बन रही है, तो ये उन्नीस और सोलह माइनस तीन यहाँ पर दिख रहा है, हम्म, माइनस तीन दिख रहा है, इसका मतलब बीच वाला हटा दो, बीच में कोई बात नहीं है, इसको यहीं पे छोड़ देते। माइनस तीन यहाँ पर भी है और प्लस फोर यहाँ पर भी है। अच्छा, अब देखते हैं सी वाले में क्या चल रहा है। F J Q N, F J Q N, F का नंबर छः है, जे का नंबर दस है, तो यहाँ पर भी प्लस फोर हो रहा है, छः चार दस हो रहा है। ये सत्रह है, ये चौदह है, माइनस तीन हो रहा है, देख रहे हैं आप, प्लस चार माइनस तीन हो रहा है। ओके, अब डी वाला ही बचा रहेगा, N R G J, N R J और जी। एन चौदह है, चौदह और चार अट्ठारह हो रहा है, ठीक है। ये सात, ये दस है और ये सात है, माइनस तीन हो रहा है। एन आर जे जी, दस में से सात गया तो दस में से तीन गया, सात बचा। सारे में मामला सही हो रहा है, ये कैसे हो सकता है, ये कैसे हो सकता है, कुछ और चल रहा है, ये कुछ और चल रहा है, समझ रहे हैं आप। हम्म, ये लॉजिक नहीं चल रही भाई, क्योंकि ये तो सब में मिल गई है, इसमें कुछ और चल रहा है।
अपोजिट करके कुछ बन रहा है। ये इसको हटाते हैं क्योंकि ये लॉजिक तो नहीं चली, क्योंकि ये सब में मैच कर गई है, डिफरेंट कुछ और ही हो रहा है इसमें। जैसे <clears throat> plus चार प्लस चार तो चल ही रहा है, ओके, प्लस चार प्लस चार सभी में चला है, जैसा कि हम देख पा रहे हैं यहाँ से यहाँ तक प्लस चार चल रहा है। सी का अपोजिट अगर कर देते हैं एक्स, सी का अपोजिट होता है एक्स, एक्स और उसके बाद जेड। सी का अपोजिट एक्स होता है और एक्स वाई जेड हो रहा है। क्यू का अपोजिट क्या होता है हमारा एल, क्यू का अपोजिट सॉरी जे होता है, जे होता है। और इसके बाद ये एन दिया हुआ है, J K L N, J K L N, X Y Z, okay. D, D का बाद एस पी है, एस का अपोजिट एच होता है, एस का अपोजिट एच होता है, opposite J Q, J Q opposite है, एक्स का सी अपोजिट हो सकता है, एच का एस हो सकता है, जे का क्यू होता है, ये वाला। ओके, लॉजिक मिल गई यार, लॉजिक मिल गई है। देखिए देखिए देखिए, एक्चुअल में ये तो जैसे इसमें ये अपोजिट है, सी का एक्स है, जे का क्यू है, एच का एस है, आर का अपोजिट होता है आई। ये लॉजिक चल रही थी, थोड़ा सा लॉजिक डिफरेंट थी, मुझे लगा शायद वो चल रहा है, लेकिन ये प्लस फोर चल ही रहा, लेकिन इसमें जो बीच में है ये अपोजिट है, है ना, J Q, X C, H S और ये आर जे है, बल्कि आर आई होता है। तो डी वाला विकल्प यहाँ पे डिफरेंट हो जाएगा, यहाँ पे हम लोगों का डी वाला विकल्प आपका डिफरेंट हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन था, थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था, ठीक, चलो भाई क्लियर हो गया है। पाँच ग्यारह दो सौ पचहत्तर, पाँच ग्यारह दो सौ पचहत्तर का लॉजिक क्या चल रहा है आप देख लेते हैं। पाँच हम्म पाँच ग्यारह दो सौ पचहत्तर, पाँच में अगर हम पच्चीस कर दें ग्यारह, तो ग्यारह ग्यारह पच्चीस पच्चीस, तो आपको पच्चीस ग्यारह से मल्टीप्लाई करने पे तो आ ही जाएगा। पच्चीस गुणे ग्यारह कर दें, ग्यारह पच्चीस पचपन, ग्यारह दूनी बाईस, पाँच सत्ताईस, दो सौ पचहत्तर आ जाएगा, जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है। ये पाँच गुणे पाँच यानी पच्चीस गुणे ग्यारह दो सौ सत्तर। अच्छा, अब देखिए यही वाला जो आंसर है वो हमें किस में मिल रहा है।
इसमें किसमें मिल रहा है, चार चार चौक चार चौक सोलह, सोलह का सोलह से मल्टीप्लाई दो छप्पन, छः छंग छत्तीस, ये डी वाला आ जाएगा। डी वाला देखो चार गुणे चार है ना, और इंटू सोलह कर दिया जाए तो चार चौक सोलह और गुणे सोलह, तो सोलह का स्क्वायर आप वैसे जानते कितना होता है, दो सौ छप्पन। ये लॉजिक हमारी डी वाले में मैच कर गई है, डी वाला विकल्प हमारे लिए राइट हो जाएगा। डी वाले में ये लॉजिक हमारी मैच कर गई है। 256 हमारा ये आएगा, 256। क्लियर है। Next question, select the correct mirror image given combination when the mirror placed at M N. यहाँ पर आपका मिरर रखा गया है, ये आपको देखना। अब देखिए नाइन से शुरू करते हैं, हम्म नाइन नाइन, ये तो सी वाला गलत हो गया आपका, ठीक है। फिर सिक्स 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 तीनों में है, ये अपोजिट है, वन आपका गलत हो गया, फाइव है, एट है, यहाँ पे फाइव अपोजिट हो चुका है। बी वाला विकल्प आपका राइट हो जाएगा, बी वाला विकल्प आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। Sixteen number, Mauritius Port Louis, तो मॉरिशस की राजधानी क्या है, पोर्ट लुइस है। तो आपको <clears throat> यहाँ पर बताना है कि इससे क्या संबंध होगा। इसमें जो है मॉरिशस की राजधानी पोर्ट लुइस है, तो केनिया की राजधानी नैरोबी होती है। डी वाला ऑप्शन आपका सही जाएगा, ठीक है, डी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, D is the right answer. Next question, अकड़, शालीनता, निराशा, select the option that related to third word, ठीक है। अकड़ और शालीनता, तो <clears throat> अकड़ क्या है, शालीनता का अपोजिट, तो निराशा का अपोजिट आपका क्या होगा, ठीक है, निराशा का अपोजिट होगा आशा, निराशा का अपोजिट होगा आशा, ठीक है। अकड़, होप, सही आंसर है, बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। Next, four words have been go, four words have been given out of which three are alike in some manner and one is different. Select the word that is different. Cardiologist, nephrologist, pulmonologist और ये साइकियाट्रिस्ट। तो इसमें <clears throat> डिफरेंट अगर आप देखेंगे तो आपका डिफरेंट होगा साइकियाट्रिस्ट, ये आपका यहाँ पे डिफरेंट हो जाएगा। क्लियर है। अगला question, select the combination of letter that sequentially placed in the blank of the given series. ठीक, यहाँ पर आपको एक ब्लैंक सीरीज दी गई है, हमें इसे फुलफिल करना है कि क्या होगा आंसर। ओके, के दिया है, K O C T Q K, O तो मैक्सिमम दिखाई पड़ रहा है। अगर हम यहाँ पे ओ रख दें, के ओ सी टी, यहाँ पे तीनों में के है, सी टी क्यू के, तीनों में क्यू दिख रहा है, ठीक है। K O C T, K O C T T Q, K O C हो जाएगा, के ओ सी हो जाएगा, टी क्यू के, टी क्यू कर सकते हैं, फिर के ओ सी हो सकता है, K O C T Q, K O C, hmm K O C, फिर यहाँ पे आर है, दो बार टी आर है, देखो K O C T Q, K O C T R, K O C, फिर आ जाएगा, वेरी गुड, टी एस, वाह भाई अच्छी लॉजिक है। K O C T Q, K O C T R, K O C T S और K O C T T, very good. D वाला विकल्प आपका करेक्ट हो जाएगा, डी वाला विकल्प आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा, ठीक है, डी वाला विकल्प आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, <clears throat> 10 जून 2011 को सप्ताह का कौन सा दिन था? 10 जून 2011 को सप्ताह का कौन सा दिन था? आप देखिए, आप 10 जून 2011 को सप्ताह का कौन सा दिन था ये आपको बताना है। <clears throat> यहाँ पे हम क्या करेंगे, 10 जून का मतलब है सन 2000 पे आप जाएंगे, सन 2000 पे आप जाएंगे। जून, जून का मतलब होता है आपका आ, 2011 का मतलब है 11 में से 10 साल आपके पूरे हो गए, 10 साल पूरे हो गए तो यहाँ पे नॉर्मल ईयर और लीप ईयर आपको निकालना पड़ेगा। तो 4 से भाग करेंगे, 4 दूना 8, 2 आपके आ जाएंगे लीप ईयर, 8 आपके आएंगे नॉर्मल ईयर, 8 आपके नॉर्मल ईयर आएंगे। एक लीप ईयर में 2 विषम दिन बनता है तो 2 दुन्ना आपका 4 हो जाएगा, 8 का बनता है तो 8 एक कम 8 हो जाएगा, 8 4 12, 8 4 12, 12 का मतलब क्या होता है, 12 का मतलब 7 दिन आपके निकल गए, 5 विषम दिन बचेंगे। अब देखिए <clears throat> हम आ गए 2011 में, 5 विषम दिन वहां से ले लिया। अब जनवरी का 3 लेंगे, जनवरी का 3 विषम दिन लेंगे, जनवरी का 3 विषम दिन आपके सामने लेंगे, इसको देख लेते हैं, 5 मिनट में हम 10 मिनट में देखते हैं, ठीक है। जनवरी का आपका बच्चा कितना, आ, जनवरी का 3 दिन बचेगा, ठीक है। अब देखिए 2011 की जो फरवरी है, 2011 की फरवरी क्या है, नॉर्मल है तो 0 हो जाएगा, मार्च का 3 हो जाएगा, अप्रैल का 2 हो जाएगा, मई का 3 हो जाएगा। जून 10 तारीख है, 10 का मतलब आप 3 कर दीजिए। अब देखिए 5 3 8, 3 11 और 3 14, बचे कितने, 5।
तो पांच का मतलब आपका क्या हो जाएगा, पांच का मतलब आपका हो जाएगा फ्राइडे। पांच विषम दिन बचेंगे और पांच का मतलब होता है फ्राइडे, है ना। इसलिए इसका सही जवाब हमारा जो है बी वाला है, बी वाला करेक्ट आंसर है, Friday is the right answer. Next question, select the correct option that indicate the arrangement of the given words in the order which they appear in English dictionary. ठीक है, इनको अगर डिक्शनरी में रखा जाए तो क्या ऑर्डर होगा। देखिए पहले चार चार सब में दिया तो चार तो आना तय है, चार पे बात होगी, दो पाँच और ये चार के बाद दो पाँच की बात अगर करें तो दो का मतलब टी ई आर है, पाँच का मतलब टी ई डबल आर है, यहाँ पे एम है तो डबल आर तो नहीं आएगा, एम आएगा, दो आ सकता है। एक की बात करें टी यू आर, एक तो नहीं आएगा तो दो ही आएगा, तो सी काटो और बी काटो। अब देखो चार दो एक और पाँच पे कहानी है, एक में क्या है टी यू है, इसमें टी है तो पाँच आएगा। ए वाला विकल्प आपका करेक्ट हो जाएगा, ए वाला विकल्प आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा, A is the right answer. Next series आपको दी गई है, select the number from the given option that can replace the question mark in the following series. ठीक है, इस सीरीज में आपका क्या चल रहा है ये आपसे पूछा गया है। तो <clears throat> सीरीज का लॉजिक क्या है ये हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे लॉजिक क्या चल सकता है। छः को अगर दो से मल्टीप्लाई किया जाए, छः दूनी बारह, बारह में से पाँच घटा दे तो क्या मिल जाएगा सात, सात आ सकता है। ठीक, और सात का फिर मल्टीप्लाई करें तीन से, सात का तीन से मल्टीप्लाई कर दे, सात त्रिक इक्कीस, सात त्रिक इक्कीस, और इसमें दो जोड़ दे तो क्या मिल जाएगा तेईस। ठीक, फिर तेईस का क्या करें, तेईस का दो से मल्टीप्लाई कर दे, तेईस दूना छियालीस, तेईस दूना छियालीस, छियालीस में फिर पाँच अगर हटा दें तो मिल जाएगा इकतालीस, इकतालीस में फिर हम मल्टीप्लाई कर दें किससे, तीन से, एक बार दो तीन दो तीन चलेगा, इकतालीस है तीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तीन एक कम तीन, तीन चौक बारह, एक सौ तेईस, और पाँच दो पाँच दो, फिर दो जोड़ दें तो आपको मिल जाएगा एक सौ पच्चीस। इसका मतलब देखो दो से मल्टीप्लाई, तीन से मल्टीप्लाई, दो से मल्टीप्लाई, तीन से मल्टीप्लाई। अब की बार मल्टीप्लाई किससे करेंगे, दो से। पाँच घटा दिया, दो जोड़ दिया, पाँच घटा दो जोड़ दिया, एक सौ पच्चीस को दो से मल्टीप्लाई करते हैं, एक सौ पच्चीस इंटू टू कितना हो जाएगा ढाई सौ। ठीक है, और ढाई सौ में क्या करेंगे, माइनस पाँच घटाएंगे, माइनस पाँच घटाएंगे तो माइनस पाँच घटाएंगे तो आपको क्या मिल जाएगा दो सौ पैंतालीस। दो सौ पैंतालीस का मतलब बी वाला विकल्प आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, दो सौ पैंतालीस का मतलब बी वाला विकल्प आपका करेक्ट हो जाएगा। Next question.
How many triangle are in the figure, ठीक है, <clears throat> यहाँ पे आपसे पूछा गया है कितने आपके त्रिभुज इसमें पाए जाएंगे। देखिए सिंपल सा तरीका देखिए आप, सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए, ये ये यहाँ पे तीन त्रिभुज है, यहाँ पे आप देखेंगे और यहाँ तक देखेंगे तो तीन यहाँ पर भी हो जाएंगे, तीन तीन छः तो हो ही गए। इसमें आप देख लीजिए पहले तीन और, और यहाँ से भी ये भी तीन, तो छः यहाँ पर भी हो गए, ठीक है। तो छः और प्लस छः, छः और प्लस छः क्या हो जाएगा बारह, छः और प्लस छः बारह, और एक ये वाला देख लीजिए आप पूरा पूरा, एक ये बारह और प्लस एक, तेरह त्रिभुज है यहाँ पर। तेरह का मतलब ए वाला विकल्प आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। टोटल तेरह त्रिभुज है। <clears throat> अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसमें डिफरेंट बताना है कि डिफरेंट आपका क्या हो जाएगा। डिफरेंट आपका यहाँ पे देखना है कि क्या हो सकता है, ठीक। बाईस का स्क्वायर अगर हम करें, बाईस का स्क्वायर तो चार सौ, तो चार सौ चौरासी, बाईस का स्क्वायर चार सौ चौरासी, छः जोड़ दें तो क्या मिल जाएगा चार सौ नब्बे। पच्चीस का स्क्वायर कर दें छः सौ पच्चीस, प्लस छः कर दें तो छः सौ इकतीस आ जाएगा, ठीक है। इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस, चार सौ इकतालीस प्लस छः कर दें तो क्या मिल जाएगा चार सौ सैंतालीस मिल जाएगा, ठीक है। तीस का स्क्वायर नौ सौ, तीस का स्क्वायर नौ सौ, इसमें प्लस छः जोड़ेंगे तो नौ सौ छः मिलना चाहिए, लेकिन क्या है नौ सौ आठ है, इसका मतलब डी वाला ही आपका डिफरेंट हो जाएगा। क्लियर है, डी वाला आपका यहाँ पे डिफरेंट हो जाएगा, डी वाला आंसर आपका यहाँ पे अलग हो जाएगा, क्लियर हो गया आपको। नेक्स्ट, यहाँ पे ये एक सीरीज चल रही है, यहाँ पे क्या आएगा देखते हैं। देखो यहाँ पे एंड है, फिर वाई है, फिर ये वाई यहाँ पे पलट के रखा हुआ है, फिर ये यहाँ पर आया, ये यहाँ पे पलट रखा हुआ है, ये यहाँ पर आया, ये यहाँ पे पलट रखा हुआ, ये यहाँ पर आया, ये पलट के रखा हुआ है। अब देखिए ये आपका एक यहाँ पे पलटेगा, पलटेगा तो सबसे पहले पलटेगा देखो किसमें है, और नया फिगर ऊपर लाना लाना है, तो नया फिगर में ये तो नया फिगर है नहीं, इसको पहले काटो, ये भी नया फिगर है नहीं, नहीं नहीं ये कुछ नया फिगर है, ये नया फिगर है, इसको छोड़ दो, ऊपर नहीं था, वो तो नया ही फिगर है, ये नया फिगर है, ऐसा फिगर भी नहीं आया है। ओके, अब देखो पलटने का हिसाब किताब, ये लाइन है, मुंडी ऐसी है तो पलटेगा तो पलटने पे मुंडी इधर ही होनी चाहिए, ये तो नहीं बन सकता है, हाँ ये बन सकता है, ये अच्छा ये ऊपर की ओर पलटा है, डी वाला विकल्प आपका करेक्ट हो जाएगा, डी वाला विकल्प करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए फिर इस तरह से आज का सेशन आपको समझ में आया होगा। Thank you class.